दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है शिखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों इसमें हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। कहने को दोस्तों ये सिर्फ 20 प्रश्न है, बाकी एक्सप्लेन के साथ दोस्तों ये 40 से लेकर 50 क्वेश्चन तक आपके बन जाएंगे। और ये हमारा दोस्तों पार्ट टू है, इससे पहले पार्ट वन दिया था, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो प्ले लिस्ट में आकर उसे ज़रूर से देख लीजिएगा। और दोस्तों मैंने जो Ncert की दोस्तों बुक है उनको भी मैंने ऑर्डर कर दिया है, बहुत जल्दी वो पहुंच जाएंगी। और बाकी उसके बाद हम उसका भी निचोड़ देखेंगे Ncert का कुछ महत्वपूर्ण सभी जगह से जो भी है, इतिहास है, भूगोल है, अर्थशास्त्र, तो हर जगह से दोस्तों Ncert के भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को मैं आपके लिए लेके आऊँगा इसी टाइम पर। तो कभी उत्तराखंड देखेंगे, कभी जीके में देखेंगे, कभी हिंदी देखेंगे, सब कुछ हम देखेंगे। बाकी दोस्तों मैं भी आपकी मदद कर रहा हूँ और इसके अलावा जो भी आपके पास बुक हैं और उन्हें भी आप पढ़ते रहिए, या फिर आप जहाँ से भी और जगह से पढ़ रहे हैं, कोचिंग जा रहे हैं या फिर कहीं और यूट्यूब चैनल से पढ़ रहे हैं, तो वो भी आपको पढ़ते रहना है उसके साथ साथ ही। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा, लाखा मंडल किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों लाखा मंडल। अगर आता कि जैसे यमुना और टोंस, यमुना और रिखनाड़, तो इस तरह से रहता, तो यहाँ पर होगा दोस्तों यमुना और रिखनाड़ नदी। परीक्षा वाणी में आपको मिल जाएगा, यमुना और रिगाड़ नदी के संगम पर है लाखा मंडल। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। लाखा मंडल का पूरा नाम जो था वो मड़ था, और लाखा मंडल को दोस्तों मूर्तियों का भंडार, लाखों, लाखा मंडल का पूरा नाम मड़ था और जो लाखों मूर्तियों का भंडार कहा जाता है। और इसके अलावा दोस्तों राजकुमार ईश्वरा का शिलालेख यहाँ से मिला है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यमुना। और बाकी देखिए शारदा, भागीरथी दूर दूर तक इनका संबंध नहीं है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, मुक्तेश्वर पशु प्रयोगशाला की स्थापना कब हुई? बाकी ऑप्शन देखिए बिल्कुल क्रम वाइज है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा मुक्तेश्वर दोस्तों कहाँ है? नैनीताल में है। और मुक्तेश्वर पशु प्रयोगशाला की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ इक्यानबे में हुई थी। और स्थापना का श्रेय जाता है दोस्तों किसको? एल्फ्रेड लिंगार्ड को। एल्फ्रेड लिंगार्ड को जाता है। और इसके अलावा एल्फ्रेड लिंगार्ड ने पशु में होने वाले जो सर्रा रोग है, पढ़ा होगा आपने इसके बारे में, सर्रा रोग पर क्या किया था इन्होंने, शोध किया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए अठारह सौ इक्यानबे में। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, जीतू बगड़वाल किस पंवार शासक का सेनापति था? जीतू बगड़वाल दोस्तों बड़ा नाम है जीतू बगड़वाल। मान शाह, श्याम शाह, कल्याण शाह या फिर फतेह शाह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों मान शाह का सेनापति था ये जो जीतू बगड़वाल है। और इसके अलावा दोस्तों मानसा के समय जो मानोदय काव्य, मानसा से मानोदय काव्य, तो मानोदय काव्य किसने लिखा? तो भरत कवि ने लिखा, तो मानसा के समय था। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना। बाकी तिब्बत पर भी आक्रमण किया था किसने? मानसा ने। श्यामशाह ऑप्शन में है, तो श्यामशाह के बारे में अगर बात की जाए तो इनका जिक्र, श्यामशाह का जिक्र किसमें मिलता है? तो जहांगीर नामा में इनका जो है जिक्र इसमें जहांगीर नामा मिलता है। जहांगीर नामा जो कि जहांगीर की क्या है, आत्मकथा है। फतेह शाह दोस्तों ये गुरु राम राय को उन्होंने अपने दरबार में बुलाया था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए मानसा। अगला प्रश्न है, पंचेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? अभी दोस्तों अगर आपको याद हो जो स्वर वाली ट्रिक मैंने पहले आपको बताई थी, जो अभ्यर्थी हमेशा देखते हैं वीडियो को, कि अभी जो वीडियो है किसी एग्जाम में आया था जिसमें वो किससे संबंधित है करके लास्ट में स्वर लगा था, अगर आपने मेरी वीडियो देखी थी तो बाकी आप मैंने बताया था कि इस ट्रिक से आप पहचान सकते हैं, जहाँ भी स्वर लगे वो महादेव से संबंधित होते हैं। तो यहाँ पर तो अलग है, बता नहीं किसी एग्जाम में बना था अभी हाल ही में प्रश्न, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। और पंचेश्वर महादेव यहाँ पर प्रश्न है, तो ये कहाँ स्थित है दोस्तों? ये हो जाएगा चंपावत में, चंपावत में है। और बाकी चंपावत में बहुत सारे मंदिर आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके चंपावत में पूर्णागिरी माता का मंदिर है टनकपुर में, रीठा साहिब है, मीठे रीठे होते हैं उधर, सफ़ेद सफ़ेद होते हैं मीठा रीठा साहिब, सफ़ेद रीठे होते हैं, मीठा मीठा होता है अगर आप खाएंगे तो इसे। और इसके अलावा हिडम्बा देवी का मंदिर है चंपावत में, तो ये भी है। बाकी मायावती आश्रम है, बहुत सारी चीज़ें हैं चंपावत में। तो ये जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो बढ़ते हैं, नैना देवी नैनीताल में है, बाकी सब जगह मंदिर ही है उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, तिपरा बमक ग्लेशियर स्थित है। तो तिपरा बमक ग्लेशियर चमोली, पौड़ी, उत्तरकाशी या नैनीताल? तो नैनीताल तो हो नहीं सकता, तो ये जगह दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर ए चमोली में, चमोली में है। बाकी कलपानी ग्लेशियर है वो भी चमोली में है। बर्मा ग्लेशियर है एक नया, बर्मा ग्लेशियर, ये भी बन सकता है एग्जाम में, बर्मा ग्लेशियर, तो ये भी चमोली में है। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चंपासर ग्लेशियर उत्तरकाशी में। अगला प्रश्न है, किस टिहरी नरेश ने पृथक उत्तराखंड राज्य के लिए आंदोलन छेड़ा था? तो इनमें से आपको बताना है नरेंद्र शाह, प्रताप शाह, मानवेंद्र शाह या कीर्ति शाह। तो कौन इनमें से दोस्तों कर सकता है? बाकी प्रताप शाह बहुत पहले के हैं, कीर्ति शाह भी पहले के ही हैं, नरेंद्र शाह या फिर मानवेंद्र शाह। तो इसका सही उत्तर हो जाए दोस्तों मानवेंद्र शाह, आठ बार लोकसभा सांसद भी रहे थे। और तो मानवेंद्र शाह इसका सही उत्तर होगा। तो उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने ये मांग की थी, उत्तराखंड राज्य के लिए आंदोलन छेड़ा था तो उन्नीस सौ सत्तावन में। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, और बाकी दोस्तों इनके बारे में भी, राजाओं के बारे में भी आपको डिटेल से पढ़ना होगा। तो बाकी एक वीडियो दोस्तों पूरे पंवार शासक पर मैं बहुत जल्दी बनाऊंगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, कौन सी जनजाति अपने गोत्र को कुरी कहते हैं? तो कुरी कहते हैं दोस्तों थारू में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, गोत्र को कुरी कहते हैं थारू। बाकी थारू में जो लडभरवा भोज है, वो भी प्रचलित है। और थारू में जो थारू जनजाति के लोग हैं, ये बनु में जो आखेट करने को, आखेट जो खेल होता है, आखेट करने को खाबर कहते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, थारू। मध्य हिमालय की भोटिया जनजाति, भोटिया जनजाति में ऋतु प्रवास होता है। राजू की आबादी सबसे कम है और इनमें से सबसे ज़्यादा जो आबादी है वो है थारू की है। बोक्सा सर्वप्रथम जो बनबसा में आए थे, बनबसा, अगर आप कुमाऊं से हैं तो बनबसा में भर्ती के लिए जरूर गए होंगे बनबसा, तो बनबसा भी चंपावत में ही आता है। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा इसका सही उत्तर जो है हमारा थारू। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा गोत्र को पूरी थारू, हाँ सही है। अगला प्रश्न है अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में पौड़ी व गडोलिया में चाय बागानों की स्थापना किसने की? Captain Jones, mister Mullion, captain Huddleston या रॉबर्ट विलियर। दोस्तों अजय रावत जी की बुक में ये प्रश्न आपको मिल जाएगा, बाकी आजकल तो और बुकों में भी मिल ही जाएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कैप्टन हडलस्टन। तो ये याद रखिएगा, पौड़ी व गडोलिया में अठारह सौ तैंतालीस में उन्होंने चाय बागानों की क्या की थी, स्थापना की थी। कैप्टन जोन्स का नाम यहाँ पर है, तो जोन्स ने भी दोस्तों बागान लगाया था, कहाँ लगाया था? तो भीमताल में, तो इन्होंने लगाया था भीमताल में। बाकी जो मूलियन है और इसके अलावा न्यूटन, सर आइजैक न्यूटन नहीं है, दूसरे वाला न्यूटन है, न्यूटन है। तो ये जो मिस्टर मूलियन और न्यूटन, इन्होंने भी लगाया था कहाँ, ये, ये भी इन्होंने भीमताल में ही इन्होंने भी लगाया था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा श्रीकंठ दर्रा जोड़ता है चमोली तिब्बत, उत्तरकाशी व तिब्बत, उत्तरकाशी व हिमाचल, चमोली व उत्तरकाशी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हमारा उत्तरकाशी और हिमाचल को जोड़ता है श्रृंगकंठ दर्रा। चमोली और उत्तरकाशी के बीच कालिंदी दर्रा है, तो वो भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ये उसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश। उत्तर हिमाचल प्रदेश के साथ दोस्तों हमारे एक तो उत्तरकाशी की सीमा लगती है और एक देहरादून, और हिमाचल के तीन जनपदों की सीमा लगती है उत्तराखंड के साथ। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर हमारा माप तौल हेतु धूली पाथा चलाने का श्रेय जाता है। माप तौल हेतु धूली पाथा सहजपाल, कनकपाल, अजयपाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों अजयपाल। जो धूली पाथा होता था दो केजी का बराबर ये होता था लगभग, धूली पाथा या धर्म पाथा इसे कहा जाता है। तो कनकपाल तो होगा नहीं क्योंकि शुरुआत में था कनकपाल, पंवार वंश का संस्थापक राजा। तो ये हो जाएगा दोस्तों अजयपाल, गढ़वाल का अशोक तो अजयपाल को ही कहा जाता है। सैंतीसवां राजा था अजयपाल, क्रम भी आ सकता है कि किस नंबर का राजा था, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना। तो ये हो जाएगा दोस्तों अजयपाल।
तो दोस्तों इस बार आपको एसआई में भी जो सिलेबस है उसमें भी आपको चेंज देखने को मिलने वाला है। जैसा वीडियो का पेपर हुआ था उसी तरह का पेपर होगा। बाकी यहाँ क्या होगा कि एसआई में अब यहाँ थोड़ी एक तो पहली बात एज कम होगी, अठारह से लेकर अट्ठाईस साल बढ़ेगी तो तीस तक, और बाकी जो S C S T O B C वाले थोड़ा उनको छूट मिलती है। तो वीडियो की तरह दोस्तों दो लाख से ऊपर तो फॉर्म भरेंगे नहीं, कम ही भरेंगे फॉर्म। और बाकी अगर मैथ अगर रीजनिंग, अब ऐसा नहीं है कि अगर फिर इस तरह का ही आएगा, अगर जो जनरल पेपर होता है Uksssc का, अगर उस तरह का होता है तो रीजनिंग ही आएगी। और बाकी हो सकता है कुछ प्रश्न मैथ के हों, जैसे कुछ दो चार प्रश्न, बाकी उस तरह का अगर पेपर होता है तो फिर उन अभ्यर्थियों के लिए सही है जो इस तरह की तैयारी करते हैं पटवारी वीडियो इनकी। और बाकी जिन्हें मैथ रीजनिंग अच्छा है तो उनका तो फिर उनके लिए दिक्कत हो जाएगी यहाँ, क्योंकि वो लंबे समय से इसी की तैयारी कर रहे हैं एसआई की, दो स्टार लगाने की। बाकी कर तो सभी रहे हैं, लेकिन एसआई बनना कौन नहीं चाहता, कंधों पर दो स्टार लगे। पर दोस्तों जो भी रहे, अब विज्ञप्ति जारी हो जाएगी, उसमें पता लग पाएगा कि सिलेबस क्या है। बाकी पटवारी के लिए भी सिलेबस चेंज हुआ था, और तब तो फिर कई अभ्यर्थी कह रहे कि हम इसके लिए जो है सिलेबस चेंज करने के लिए आयोग को मेल करेंगे नहीं, मतलब कि पिछले बार के अनुसार ही पेपर कराए। अब जब पटवारी का चेंज किया था दोस्तों तब तो वैसे ज़्यादातर उन्हें हल्ला गुल्ला नहीं किया था, पटवारी में भी बदल दिया गया। बाकी इसमें भी देखते हैं क्या होता है। बाकी तैयारी करते रहिए जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं। अगला, उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद का गठन किया गया, तो ये किया गया दोस्तों कहाँ कहाँ, ये तो देहरादून में होगा। इस तरह की चीज़ें देहरादून में ही होती है वैसे भी, तो देहरादून होगा। और 2005 में, और डेट आएगी दोस्तों, डेट है 21 फरवरी 2005। उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद 21 फरवरी 2005 देहरादून में। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। इससे मिलता जुलता एक और है, उत्तराखंड में विज्ञान एवं उत्तराखंड में विज्ञान एवं शिक्षा एवं अनुसंधान केंद्र, इसकी स्थापना 2 फरवरी 2005 नहीं 2006 को हुई थी। ये भी देहरादून में, और इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, देहरादून में। अगला प्रश्न है, चंद वंश के शासनकाल में सिरतान किस प्रकार का कर था? तो सिरती दोस्तों ये जो था सिरतान था पशु कर नहीं था, अनाज कर, कूत, तो ये जगह हमारा ऑप्शन नंबर सी, ये नगद कर था, नगद कर। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, बैजनाथ के राजवंश बैजनाथ के राजवंश को किसने कत्यूरी नाम दिया था? तो बैजनाथ के दोस्तों राजवंश को कत्यूरी नाम दिया था, इनमें से बताना है A R Gill, Shiv Prasad Dabral, Edwin T Atkinson या फिर राहुल सांकृत्यायन। तो ये सभी के सभी दोस्तों इतिहासकार हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा यहाँ पर हमारा एडविन टी एटकिंसन। तो इनकी पुस्तक दोस्तों, जो पुस्तक का नाम है इनका हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर, इनकी पुस्तक है। राहुल सांकृत्यायन मध्य हिमालय का इतिहास के लिए इनको साहित्य अकादमी मिला था, हिंदी के सिलेबस में ये है। शिवप्रसाद डबराल उत्तराखंड का इतिहास बारह खंडों में, valley of Doon A R Gill की है, ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, राज्य में वन आंदोलन से संबंधित तिलाड़ी कांड कब हुआ? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा मई 1930। तो 30 मई 1930, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तिलाड़ी में यमुना नदी के तट पर है तिलाड़ी का मैदान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो वहाँ की रिकेट ने इसमें गोली चलाने का आदेश दिया था। अगला, कुफनी नदी किस नदी की सहायक है? तो यह अभी हाल ही में पूछा गया है प्रश्न। कुफनी नदी किस नदी की सहायक है? सरयू, यमुना, पिंडर या काली? तो ये हो जाएगा दोस्तों कुफनी सहायक है तो हो जाएगा पिंडर की। कफनी जो ग्लेशियर है तो वहीं से इसका उद्गम होता है, तो कुफनी हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, पिंडर की है। पिंडर का उद्गम होता है पिंडारी ग्लेशियर से। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर सी। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में प्रचलित शब्द ढाकर संबंधित था। तो ढाकर दोस्तों ये जो वाली बुक है कौन सी, अज, अज नहीं, उनका नाम क्या है, बलौदी जी, राजेंद्र बलौदी जी, उस बुक में दोस्तों मिल जाएगा ये प्रश्न वहाँ था, मैंने देखा था इससे। तो ढाकर संबंधित था दोस्तों खाद्य व्यंजन से, नहीं नहीं खाद्य व्यंजन से नहीं, व्यापार से संबंधित था, व्यापार से, ऑप्शन नंबर सी, व्यापार यात्रा से संबंधित था ढाकर। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बाकी अगर आप, क्योंकि ये बहुत कम नहीं पड़ा होगा, त्योहार से, जाति प्रथा से, खाद्य व्यंजन से, व्यापार यात्रा से, बाकी आयोग के ऑप्शन देखिए गजब के हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, व्यापार यात्रा से। अगला, बाल गंगा किसकी सहायक नदी है? पिंडर, भिलंगना, भागीरथी या अलकनंदा? तो बाल गंगा दोस्तों ये है भिलंगना की, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो भागीरथी और अलकनंदा का संगम देवप्रयाग में होता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भिलंगना। भिलंगना का उद्गम खतलिंग ग्लेशियर से होता है, टिहरी में है। अगला प्रश्न है, वर्ष 1906 में, कब? वर्ष 1906 में वंदे मातरम का हिंदी में अनुवाद किसने किया? वंदे मातरम दोस्तों अठारह सौ छियानबे में गाया गया था कलकत्ता अधिवेशन में। रहीमतुल्ला सयानी उस समय जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे, और उसके बाद 1906 में उसका अनुवाद कर दिया गया कुमाऊं में, कुमाऊनी भाषा में। जय जय मात्र कुछ, अब क्या होगा कुमाऊनी में होगा कुछ। तो बद्रीदत्त पांडे, भैरवदत्त धुलिया, शेखर पाठक या हरिराम त्रिपाठी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हरिराम त्रिपाठी ने ये किया था। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर हमारा, ज़्यादा प्रश्न नहीं बचे, थोड़े प्रश्न बचे, वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और हो सके दोस्तों शेयर जरूर कीजिएगा। देहरादून में विनोबा ग्रामोद्योग संघ की स्थापना किसने की? सुंदरलाल बहुगुणा, मदन मोहन शर्मा या शक्ति नारायण शर्मा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर हमारा शक्ति नारायण शर्मा ने किया था। कब? उन्नीस सौ चौवन में। विनोबा ग्रामोद्योग संघ की स्थापना कब? देहरादून में उन्नीस सौ चौवन में। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, थारू व बोक्सा आदिवासियों और जौनसारियों को जनजाति में घोषित किया गया उन्नीस सौ पैंसठ, छियासठ, सड़सठ या फिर अड़सठ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ सड़सठ में किया गया था। तो भी ये भी आपको बिल्कुल याद रखना। तो किस समिति के सिफारिश पर? तो लोकर समिति बनी थी एक, लोकर समिति। लोकर समिति की सिफारिश पर उन्नीस सौ सड़सठ में इनको पांच जनजातियां इनको एसटी में घोषित किया गया। दोस्तों ये थे आज के हमारे बीस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपना ध्यान रखिएगा। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।